आज आपके लेके आई हूँ पनीर की बहुती बढ़िया रेसिपी और ये पनीर में लाई हूँ आज लहौरी पनीर बहुत बढ़िया बनती है इसका मैं वेज वर्जन लेके आई हूँ जो आपको बहुत टेस्टी लगने वाला है जो लोग वेज के दिवाने हैं वो आप इस कितना बढ़िया इसका टेक्शर कलर आता है और खाने में ये बहुत बढ़िया है जादा बनाने में इसको टाइम भी नहीं लगता है तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं तो यहां पे देखिए मैंने साड़े 300 ग्राम पनीर लिया है इसको मैं काट लेती हूँ तो य और इसको करेंगे मैरिनेट तो यहां पे मैं इसमें डाल रही हूँ एक चमच ओईल का रिफाइन ओईल है और इसमें दो चमच कश्मीरी लाल मिर जाएगा दो छोटे चमच है वो कश्मीरी लाल मिर जाएगा इससे कलर बहुत बढ़िया आएगा तीकी नहीं होती है यह और आधा चमच नमक जाएगा और इसको अब हातों से अच्छे से मसल लेंगे तो यहां पे इसको मसल लेते हैं अच्छे से अब देखी यहां पे अच्छे से मैरिनेट हो गया तो इसको हम छोड़ देते हैं साइड में और एक मसाला त्यार करते हैं तो यहां पे अब मैं ले र पानी में घोल के तो बहुत बढ़िया बनेगा ऐसे सूखे मर डालियेगा तो इसको भी साइड में रखते हैं और बनाते हैं लाहुरी मसाला डेड चमच यहां पर जीरा है दो बड़ी एलाइची है इसी के साथ डेड चमच यहां पर काली मिर्च है और यहां पर चार से तो में मुम्दस्ते में दरदरा कूट लोग एकदम इसका find powder नहीं बनाना है अब यहां पे पनीर जो है इसको हम fry कर लेते हैं तो तेल में डाल के इसको अच्छा सा इक इक तक इसको फ्राइ कर लेंगे तो यहां पे इसको मैं फ्राइ करके निकाल लेती हूं तो यहां पे देखिए जब यह हो जाए तो इसको पलट देंगे और सारे साइट से इसका एक अच्छा सा कलर आने देंगे तो पनीर यहां पे फ्राइ हो गया है निकाल लेते हैं और इसी त लानग डाली आधा चम्मच जीरा है उसके साथ 3 प्याज बारी कटाओं प्याज को थोड़ा सा भुनेंगे तो यहाँ चमच मैं पर अधरक लसन का पेस्ट जो है वो डाल दिया है अब इसको भुनेंगे प्याज का थोड़ा सा कलर और चेंज होने तक तो इसको हमें भुनना ह अच्छे तरीके से तो भुनते हैं बीचीच में चलाते हुए प्यास देखी अच्छे से भुन गया है अब यहां पे जो हमने मसाले घोल के रखे है ना वह वाला तो वह हम डालेंगे आप कोई भी सबजी बनाया तो मसाला घोल के बनाएंगे ना तो बहुत बढ़िया बनेग अब यहां पे देखिए जो मसाला गुलावा है यह मैंने डाल दिया अच्छे से इसको मिक्स करेंगे फ्लेम को मैंने अभी लो पे रखा हुआ है क्योंकि मसाले हैं यह सरिफ तो जल सकते हैं अब यहां पे इसी के साथ अब मैं डाल दूंगी तीन चमच यहां पे दही अच हो जाएगा और यह दही का जो पॉर्शने वो अलग हो जाएगा तो हो सके अगर बहुत गरम है तो गैस को आप आफ कर दीजिए अब इसको ढखके पकने देंगे धीमियाज पे पांस से च्छे मिनिट पकने दिया मैंने देखिए दही भी अच्छे से मिक्स होके कलर उपर गया है तेल उपर आ गया है मिक्स कर लेंगे दुबारा से और यहां पर अब मैं डाल रही हूं धनिया के जो डंठल है उन्हें बारिक काटके इसका एक अलग ही टेस्ट होता है यही डालिएगा आप कोई भी सबजी में डाल सकते हैं बहुत बढ़िया टेस्ट आता है इसक कोई बहुत जादा इससे मसाला नहीं पड़ा है अब यहां पर जो है मैं डाल रही हूं नमक स्वात के नुसार क्योंकि यहां पर मैंने तमाटे डाल दिया है और दही भी डली है तो नमक थोड़ा सा उसी हिसाब से डालिएगा तो अब यहां पर जो हमने लाहोरी मसाला तय तो वैसे ही यह लाहोरी मसाला को भी हम दर्दरा ही रखते हैं अब देखिए फिर से मसाले को मैंने डखके जो है पकाया है और देखिए तेल उपर आ गया है मसाले का जो कलर है वो देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया है ब्रावनी श्रेड है जो है कलर इसका दही डालने क बाद आ जाता है जो बहुत ही अच्छा लगता है कलर और देखिए मने मसाले को पकाया अच्छे तरीके से पानी जो है सारा सूप गया है देख सकते हैं अब यहां पे डाल देंगे हम कसूरी मेथी का पावडर तो कसूरी मेथी को भून ले थोड़ा सा बहुत जादा नहीं भ पानी इसमें ढलना है यहां पर हमें गरम पानी डालना है तो मैं बढ़ा अच्छे से इसे mix हो जाए और यहां पर देखिए अब इसको मैंने mix किया है और फिर एक बार इसको 5-7 मिनट के लिए low flame पे ढखके पका लेंगे तो low flame पे मैंने इसको ढखके पकाए और अब देखिए पनीर का रंगत कलर ग्रेवी देखिए कितनी बड़िया इसमें ग्रेवी जो है वो आई है बहुत बड़िया गर्मा गर्म सर्फ करिये रोटी नान चावल के साथ बहुत टेस्टी लगती है एकदम अलग तरीके की पनीर की सबजी है ट्राइ करिए बताइए मुझे कमिट में कैसा लगा तैवार के सीजन तो शुरू ही हो चुके हैं बहुत सारे तैवार आ रहे हैं तो बनाईए और जो पनीर को बहुत पसंद करते हैं खाना या वेज जो लवर है उनके लिए तो यह बहुत ज़्यादा अच्छ है तो बनाईए और आपको भी बहुत च्छा लगेगा अगर आप बनाते हैं इस तरीके से लाहोरी पनीर तो भी मुझे बताईएगा या कुछ और चीज़स में आड़ करते हैं ताकि यह और ज्यादा टेस्टी हो जाए तो वह भी मुझे लिखके जरूर बताईएगा कमें लगी तो चलिए फिर मिलती हूं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए तिल देन बाई